तमस्कार न्यूजवल इंडिया के टुक्री सेक्शन में आपका स्वागत है मैं आपके साथ काविन जब बीते साल कई चाइनीज एप्स को बंद किया गया था तो उसमें सबसे बड़ा जटका लगा था गेमर्स को क्योंकि भारत में सबसे ज़ादा पसंद किये जाना वाला गेम पबजी भी बैन हो गया था उसके बाद से लगा तार इस तरह के अब वहा उड़ती रही कि पबजी बापस आए लेकिन कई के मन में शंका भी रही कि आएगा भी या नहीं तो आपको आज सब सच सच पताते हैं और ये गेम पूरा देशी गेम होने वाला है मतलब सब कुछ इंडियन इंवाल्वड होगा इस गेम में और ये गेम पूरी तरह से बदल कर आएगा इंडियन मार्केट के लिए इस गेम में इंडिया का अपना e-sports ecosystem होगा इंडिया का अपना tournament और league होगा और इसका किसी भी चाइनीज कमपनी क्या किसी भी चाइनीज से तक कोई लेना देना नहीं होगा क्राफटन कमपनी ने ये भी कहा है कि हम सभी की privacy और rights की खदर करते हैं और भारत सरकार के हिसाब से जितना data collection और जो भी laws है उन सभी का ये गेम पालन करेगा इन्हों अपनी website पर भी लिखा है क प्राइविसी और data security इनकी top priority है इस गेम का सारा data Indian server में ही डाला जाएगा और maintain भी होगा तो इंडिया में और सबसे अच्छी बात तो ये है कि company का कहना है कि इस गेम के आने के साथ ही कई नए jobs offer भी आएंगे मार्केट में साथ ही कमपनी यहां करोडों का investment भी करने जा रहे ह ओकई reports की माने तो companies पे time restrictions भी लगा सकते हैं गेम की release date अभी नहीं आई है लेकिन जल्दी ही आज आएगा आज इस वीडियो के जरीए मकसद ये था कि आपको एक scam से बचाया जा सके हैं क्योंकि जब आप इस गेम का नाम सर्च करते हैं तो कई सारे result एक साथ आ जाते हैं और कई आपको APK file download का option भी दिखाने लगते हैं लेकिन सतर्क रही गेम का official launch अभी तक नहीं हुआ है तो ऐसे में ये सब hackers के काम हैं इन सब से बच कर रहे हैं इनके जाल में बिल्कुल नफसना वरना ही आपका सारा data भी चुरा सकते हैं तो official website सिर्फ एक है जिसका नाम है battlegroundsmobileindia.com पब जी जल्द ही आ जाएगा लेकिन जल्दवाजी में किसी hacker के जहांसे में मता जाईएगा लाइक भी करिए और साथी साथ शेयर भी करिए इसके साथ ये और ज़्यादा खबरों को पढ़ने के लिए हमारी official website newsworldindia.com पर भी जरूर जाएगा तब तक के लिए धन्याएगा